चलो दोस्तों, तो आज हम लोगी स्टार्ट करते हैं git commands के बारे में और थोड़ा सा हम लोग आज git commands को ब्रीफ में understand करेंगे ठीक है तो मैं लिख देता हूं आज का हमारा topic है gits command तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करेंगे आपर git space init command क्या करता है उसके बाद दोस्तों हम लोग बात करेंगे sorry, git init space hyphen hyphen यह command क्या करता है, सबसे पहले बात करेंगे फिर हम लोग बात करेंगे दोस्तों git init command क्या करता है फिर थर्ड हम लोग बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर git add command यहाँ पर क्या करता है फिर फूर्थ नमबर में दोस्तों हम लोग बात करेंगे यहां पर गिट कमिट कमंड क्या करता है यहां पर फिर फिप्ट नमबर दोस्तों हम लोग यहां पर बात करेंगे गिट रिमोट एड ओरीजन यह क्या करता है फिर हम लोग 6th नमबर दोस्तों यहां पर बात करेंगे git push origin master यह command क्या करता है फिर 7th नमबर दोस्तों हम लोग यहां पर बात करेंगे git clone command क्या करता है यहां पर और 8 नमबर दोस्तों हम लोग यहां पर बात करेंगे git pull command क्या करता है तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग ये आठ कमांड के बारे में डिस्क्रिस करेंगा और ये आठ के आठ कमांड बहुत ही इंपोर्टेंट है चलो तो सबसे पहले समझेंगे git, space, init, hysen, where कमांड क्या करता है चलिए थोड़ा ता डाइग्राम के फॉर्मेंट में हम लोग इसको समझते हैं तो for example माल लीजे ये मेरे पास एक server है और ये मेरे पास एक server user है ठीक है ये हमारा जो है ये इस machine को मैं as a git server configure करने जा रहा हूं ठीक है और ये हमारे as a git client है आप समझ लीजे developer 1 और developer 2 ठीक है तो मैं आपर लिख देता हूं developer 1 और ये हमारा developer 2 है 2 परफेक्ट चलिए तो मैं सबसे पहले git server बनाने की बात करूं तो आप सबको पता है कि git server बनाने के लिए आपने एक server लिया उत पर OS इंस्टॉल किया और OS इंस्टॉल करने के बाद आपने क्या क्या एक folder बनाया जैसे आपने project नाम का folder बनाया ठीक है अब ये simple terms में एक folder है simple terms में folder का मत्तब ये हुआ इस folder के उपर अगर अंदर जाके मैं कोई file रखूँ और file पे edit करूँ changes करूँ या इस file को delete करूँ तो मुझे ओ recovery नहीं मिलेगा ठीक है मैं चाहता हूँ कि अगर मैं इसके अंदर कोई file रखूँ और file पे कोई भी changes करता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि last changes वाला मुझे restore करना है या delete करने के बाद मुझे data दुबारा से चाहिए तो हम लोग इसके उपर versioning activate कर देते हैं तो वर्जिरिंग एक्टिवेट कब होती है वो तो आप repository बनने के बाद वर्जिरिंग एक्टिवेट होती है सबसे पहले होता है कि इससे पहले repository बनाई है ठीक है तो इससे repository बनाने के लिए क्या करना होता है इससे repository बनाना है अब terms आता है कि इससे रेपोजिट्री के दो टाइप हो गाए, एक तो हो गया, लोकल रेपोजिट्री एक हो गया भाई, रिमोट रेपोजिट्री, तो यह as a server है तो अफिससी बात है कि अगर यह server है, तो हम इसे रिमोट रेपोजिट्री बनाएंगे, क्योंकि क्लाइन्स, डबॉपर1 और अब यह हो गया remote repository ठीक है तो दोस्तों git space init-ware command का इस्तमाल हम करते हैं किसी भी फोल्डर को repository बनाने के लिए लेकिन remote repository अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप git space init-ware command का इस्तमाल करिए तो दोस्तों अगर हम git server बना रहे हैं तो office दी बात है वहाँ पर आप remote repository बनाएंगे तो वहाँ पर आपको git space init-ware command चलाना होगा तो अब यह बन गया remote repository अभी इस repository के ओपर वर्जिनिंग एक्टिवेट नहीं हुआ है इतना करने के बाद भी अगर आप यहाँ पर कोई फाइल हैं उसको changes करते हैं इस पर edit करते हैं modified करते हैं delete करते हैं तो आपको recovery नहीं मिलेगा मत्तब अभी वर्जिनिंग मिंटेन नहीं हो रहा वर्जिनिंग मिंटेन होगी third step पर आकर third step मत्तब git add command पर आने की बाद वर्जिनिंग स्टार्ट हो जाती है तो अभी मैं आप लोगों को टोकल रेपोजिट्री डेपलोपर अपने system पर बनाता है तो यह डेपलोपर अपने system पर एक folder बनाया राइट उसमें folder बनाया जैसे code नाम का folder बनाया और code नाम के folder के अंदर अब अपनी development file रखकर वहाँ पर वह एडिट करता है changes करता है अब चाहता है कि उसे वहाँ पर भी उसे वर्जिनिंग जैसा feature मिलना चाहिए तो भाई आप पहले repository बनाई है तो यह क्या करेगा यह आप कमांड मारेगा git space init तो अब यह इसका folder यह folder भी एक repository बन गया ठीक है लेकिन यह local repository हुआ है इसी तरीके से developer 2 ने भी यही काम किया यह यहां पर भी इसने अपना एक folder बनाया और जरूरी नहीं है कि जूइस नाम का folder developer 1 बना रहा है सेम नाम का folder developer 2 बनाया ऐसा कुछ नहीं है यह भी code 1 नाम का इसने folder बनाया इस folder के अंदर आके इसने भी command मारा git space init इसका भी folder बन गया repository और यह हो गया local repository क्लियर अभी हो गया local repository य अब अगली command तो हमारी यह वाली command git init command भी कवर हो गई और आप सब को पता है git init command यहां पर क्या कर रही है local repository बनाने के लिए git init काम लोग इसमाल कर रहे है perfect चला अब बात करते है git add command क्या करती है अब बहुत important point है तो git add command से आप किसी भी फाइल पर वर्जिनिंग एक्किवेट कर देते हैं just kind of things समझने के लिए for example और डीटेल में समझाता हूं माल लीजिए developer2 ने project के coding की starting के अब developer2 क्या करता है उसने इस slash code नाम के folder के अंदर आया उसने फाइल बनाई की dev project ऐसे बोल दिया उसने और उसके अंदर आकर उसने coding करना start कर दिया उसने ऐसे coding किया उसने ये coding किया coding किया coding किया coding किया coding किया ऐसे coding करके save करके बाहर आगे ठीक है अब क्या हुआ developer2 फाइल के थोड़े दरबाद इस फाइल के अंदर फिर जाता है फिर कुछ edit वगरा करता है ठीक है ये developer से गलती से ये फाइल डिलीट हो जाती है तो दोस्तों ये फाइल अब रिकावर नहीं होगी क्योंकि अभी तक आपने इस फाइल पर ये नहीं बता है कि वर्जिनिंग एक्टिवेट नहीं किया इस फाइल तो ये फाइल आपको रिकावर नहीं होगी और इसकी कोई version maintain नहीं हो रहा है क्यों कि इस folder के अंदर इस folder को आप repository बनातो दियो लेकिन इस folder के अंदर आपने अपने गी अक्टिवेट तो कर दिया लेकिन इस folder के अंदर जो भी files create हो रही है उस file को git अभी understand नहीं कर पा रहा क्योंकि git के track में वो file नहीं आप git उसे track करने लग जाए, इस file के उपर वर्जिनिंग activate हो जाए, तो अगर आप वर्जिनिंग activate करना चाहते हो, तो फिर आप उस file के उपर क्या command चला दो, git add command, clear दोस्तों? तो अगर हम उस फाइल के उपर git add command चला देते हैं तो अब git add command चलाने से क्या होता है git उस फाइल को अपने रेडाग में ले लेता है उसको अपने ट्रैक में ले लेता है और उसको जब उसने रेडाग में ले लिया उससे अपने ट्रैक में ले लिया तो अगर हम उस file को कितनी बार भी changes करें, जो भी हम उस file को पर changes करते हैं, तो अब यहाँ पर git की monitoring कर रहेगा और इसके हर एक changes के version को maintain करेगा और अगर मालो कुछ हमसे गलती हुजाती ही, तो हम git को बोल सकते हैं कि पराने वाले version को restore करके आमें देखो तो इतना समझ लो, git add command से आप उस file जब आप किसी file पर git add command चला जेते हो, तो ओ फाइल अब git के track में आ जाती है, git के redag में आ जाती है और इसका मतब अब उस file के उपर आप version कर सकते हो, ठीक है लेकिन आपको अगर आप यहां पर version का feature आप कुछ चाहिए तो एक step आपको और follow करना पड़ता है, जो होता है git commit अगर आपने git commit इस समाल नहीं करोगे तो it means आप version का feature एक तरीके सा आपको नहीं मिल रहा है, कहा जाए तो तो git commit command इस अपर क्या करेगा देखे दोस्तों, तो माल नीचे इस file पर मैंने कोई भी changes किया, कोई भी changes किया, कोई भी changes किया, टीक है, मैंने उसको git add में add command चिलाकर इसको मैंने git के track में डाल दिया, redag में डाल दिया, लेकिन अगर मैं changes करने के बाद कुछ save करता हूँ, तो मैं जाता है, कि उस file के उपर git commit command इस तरना पड़ता है, और basically git commit command कुछ नहीं है, यह उस file का, कए एक snapshot create कर देता है, बस बास खत्म, क्या करता है, उस file का, किस snapshot create कर देता है, तो माल लो, इस file के उपर मैंने बहुत दिर तक काम किया, काम किया, काम किया, अब मुझे लगत सेप करना चाहता हूं, तो दोस्तों, आप सेप करने के बाद, जश्ट बाद, उस पे commit command रन करते हैं, तो आप अगर उस पे commit command रन कर देंगे, तो उसका एक Snapshot बन जाएगा, उसका एक Snapshot बन गया, फिर आप उस file के ओपर दुबारा उपन करके उस पे आप changes करना में कुछ गलती हो जाएगे, कोई बात नहीं भाई, लास स्टेस्ट कामने के Snapshot रटा है, उसे रिष्टोर कर लेंगे, तो इसे तरीके से दोस्तों, डेपलोपर्स क्या करता है, अपनी डेपलोमेंट फाइल के अंदर, जितनी बार भी हो एक्स्रा चेंजिस करता है, जितन तो आपको लगता है कि मैं कुछ नया मोडिफिजन करने जा रहा हूँ, तो आप उसे एक बार कमिट करता है, तो उससे फाइजा क्या होगा, फ्यूचर में कुछ गलती होगी, तो आप लास्ट कमिट को रिष्टोर करते हो, दोस्तों, अब जाकर आपको इस फाइल को पर ए कुछ भी एक समझने के लिए मैसेज आप दे सकते हो, अब बात करते हैं, गिट रिमोट, एड ओरीजन कमांड क्या करता है, तो जैसे कि डेवलोपर्स ने माली जे इस पे चेंजे कर लिया, पूरे दिन इस फाइल के उसने चेंजे किया, अब लास्ट कमिट उसके पास है, सबसे पहले, लिंक बनाएगा, गिट सरवर के साथ, यहां पर यहां पर कमांड मारेगा, git add sorry git remote add origin और git server के address देगा जैसे git server के address मालो हुई है 192.158.177.128 और colon slash o folder बोले तो remote repository तो यह command developer2 जब चलाएगा जैसे developer2 यह command execute करता है तो अब क्या होगा यह developer का system इस server के साथ link हो जाएगा बोले तो यह server इसके साथ link हो जाएगा तो अब इसके साथ जब link हो गया किस command से git remote add command से तो अब यहाँ पर developer क्या करेगा उस sorry basically git remote add origin command क्या करणा developer अपने system को git server के साथ link करने के लिए use करता है तो clear दोस्तों तो यह command भी हमारी clear हो गई git remote origin क्या करता है इस command का हम बार बार यूज़ करेंगे जब हम git की lab क्या करेंगे perfect चलो अब अगली command क्या है git push origin अब developer चाहता है कि अपना last commit वाली file को server पर डालना चाहता है तो फिर यहाँ पर command क्या चलाएगा git sorry इसका क्या ब्लैक कर लेते है git push origin master तो इस command से क्या होगा यह वाली file क्या होगी git server पे इस folder पे आके यहाँ पर store हो जाएगा perfect चलो अब क्या हुआ तो हमारी यह git push origin command भी clear होगी यह क्या कर रही थी चलो अब आगे बात करते है git clone command क्या करती है तो अब क्या हुआ कि इस project की starting developer 2 ने किया और developer 2 तीन दिन से उस project पे काम कर रहा था और everyday वो last commit को server पे push कर देता अब तीन दिन के बाद company ने एक नया developers hire किया developer 1 अब developers 1 को बोला कि भाई तुझे भी उसी project में काम करना है जिस project में developer 2 काम कर रहा है तो अब अगर developer 1 अपने system पे आता है और उसने किया कि एक और file बनाई और शुरू से coding करना start कर दिया तो एक तरीके से देखा जा तो time wasting है developer 2 ने तीन दिन तक उस फाइल पे coding कर रहा है तो आप सुरू से तो यहां पर कमपनी क्या बोलेगी कि developer 2 ने जो भी काम किया है उसका अप टू-डेट फाइल गिट सर्वर पे रखा हुआ है आप क्या एक काम करिए गिट सर्वर पे जो रेमोट रेपोजिटरी उसको एक क्लोन मना के आप अपने system पे रख लीजिए तो आपको अप टू-डेट चेंजिस का मिल जाएगा तो यहां पर developers 1 फिर क्या करेगा developers 1 यहां पर अपने system पे जाकर सबसे पहले तो फोल्डर बनाएगा और git init उसके बाद उसके बाद हो command मारेगा git clone और git server का address ने देगा यह प्रोजेक्ट तो अब क्या होगा git developer 1 के system में यह पूरा प्रोजेक्ट रिमोट रेपोजेट्री उसके system पे आपर आ जाएगी और फिर उसके अंदर उसके अप्टूडेट वाली coding file मिल जाएगा क्लियर दोस्तों तो इसी तरीके से यह होगे हमारी git clone command तो इस तरीके से हमने git clone को भी understand कर लिया यह होगे हमारी git clone command परफेक्ट चलो अब लास्ट कमांड हम देखते हैं गिट पूल अब गिट पूल क्या करता है तो अब बहुत ध्यान से तुनिएगा developer 1 का system भी git server के साथ लिंक हो चुका है अब क्या होगा अब माल लो developer 2 एक दिन ऑफिस में आया मतलब जिस दिन developer 2 ऑफिस नहीं आया उस दिन सिर्फ developer 1 उस पे काम कर रहा था काम कर रहा था काम कर रहा था और काम करने के बाद वह भी पुस्ट कर देता है अगर developer 1 ने git clone बना लिया तो उसे फिर git remote add से उसे लिंक करने के जुरुक नहीं हो क्लोन से लिंक हो जाता है तो अब developer 2 उस पे काम कर रहा काम कर रहा और काम करके साम को उसमें पुस्ट कर दिया अब तीसरे दिन developer 2 ऑफिस आया अब उसे नहीं पता कि उस इस coding file को पर extra क्या changes होई है developer 2 को तो नहीं पता ना तो आप developer 2 यहाँ पर clone नहीं करेगा क्लोन करेगा तो पुरा folder आएगा तो developer 2 आप क्या करेगा पुल कर लेगा तो जब developer 2 पुल करेगा तो उससे अप टुदेर बोले तो जो भी changes उस फाइल पे changes होगा और latest file इसे मिल जाए जो भी content हो अपने पास ले लेगा और काम करना start कर लेगा तो इसी तरीके से दोस्तो जब भी company के अंतर कोई नया developers आता है तो वो क्या करता है पहले clone कर लेगा और clone करने के बाद further उसके बाद जब भी हो काम करना start करेगा तो start करने से पहले git server से पुल कर लेग अप टुदेर बली coding file और फिर उसके पर हो काम करना start करेगा तो इस तरीके के दोस्तो यह basic basic command है जो हम practical के format में अभी बात करेंगे तो अगर किसी को दिक्कत आई होगी इस theory को समझने में तो I think जब मैं practical करूंगा तो चीच clear हो जाएगा तो चलिए practical start करते है फिर हम लोग इसका तो यह मेर मेरे पास एक git server है और यह मेरे पास एक git client है git client1 देख सकते हैं और इसी तरीके से मेरे पास यह git client2 है तो इसको हम लोग समझने के लिए इसको हम लोग कर लेते हैं developer2 hostname change कर लेते हैं hostname ctl set hostname developer2 परफेक्ट चलो और इसको हम लोग चेंज कर लेते हैं developer1 developer1 developer2 ठीक है जैसे हमने theory में किया same practical में भी करेंगे और इसी तरीके से मैं इधर भी नाम change कर लेता हूं हमें दिक्कत नहीं होगी developer2 और यह developer1 परफेक्ट चलो नाम भी जेंज होगा और यह हमारा git server है तो git server पे जाते हैं एक repository बनाते हैं mkdi slash project और हमने यहां पे हमने मारा git init – where यह बन गया sorry git का package नहीं है तो git का package इंस्टॉल कर लेते हैं यहां में इंस्टॉल झांदाब झांदा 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 तो अब हम लोग कमांड बारता है इनिक्ट आइफन इफन वेर अब जलते हैं गिट डेब्लोपर टू और डेब्लोपर टू ने क्या किया अपने फोल्ड एक फोल्डर उसने बनाया अब डाइग्रम में क्या है किस नाम को फोल्डर है कोड़ वन चलो तो डेब्लोपर टू ने क्या किया itself कोड़ वन नाम का फोल्डर बनाया और कोड़ वन के अंदर गया और कोड़ वन के अंदर जाके इसने क्या कमांड चलाया इसके बाद उसने एक फाइल बनाई डेबलोमेंट के लिए क्या नाम है फाइल के नाम डेब प्रोजेक्ट जैसा चुरी में सेम यूज करते हैं डेब प्रोजेक्ट अब इसके अंदर गया और इसने लिकोर्डिंग करना स्टार्ट कर दिया वैलकम टू इंडिया उसने फाइ अब इसे क्या करेगा इतना करने के बाद यह क्या करेगा गिट कमिट अब स्नैप्सवर्ड बनाने जा रहा है इसका हाइफन एम फॉर मैसेज दे सकता है तो इसमें मैसेज लिख दिया फर्स्ट ठीक है और बता दिया वाई फाइल का नाम यह लो तो अब देखों यहां पर क्या बोल रहा है अब कहा रहा है कि भाई प्लीज टेल मी फू आर यू तो यह अपनी इंफॉर्मेशन देदेगा थोड़ा सा और अपनी इंफॉर्मेशन पास कर देगा देखिए बता भी रही है कमंड चलाईए गिट कॉंफिग आइफन आइफन ग्लोबाल यूजर जोड इमेल डेवलोपर टू एड तरेड येलो उसके बाद यूजर नेम बता दिया उसने अब यहां पर यह कमिट करता है तो कमिट कर दिया अब उसके बाद हो क्या गरा है गिट सर्वर के सब्सक्राइब बनाएगा किस कमांड से गिट रिमोट एड ओरीजन और गिट सर्वर का एड्रेस यह है मेरा 192.168.177.128 और रिमोट रेपोजेटर यह लो अब इसके बाद यह क्या करेगा है गिट पुस ओरीजन मास्टर पास्वर्ड डिफाइन कर देते हैं तो आई थिंक की गचक्कर है तो मैं काम करता हूं स्सर्च हाइफन की जैन अलांकि यह चीज़ मैंने आपको पहले वाली वीडियों बता रख्थ है तो मैं ज्यादा एक्स्प्रेंट नहीं कर रहा हूं यह तो अब यहां पर गिट पुस ओरीजन करता है एक सकंड चेक करता हूं तो दोस्तों यह जो हम लग मिस्टेक कर रहा है तो वह जो जो नहीं करना ना रूट था तो यह गलती हो गए हमसे तो इसे हम ठीक कर लेते हैं तो इससे ठीक करने के लिए हमने क्या किया है हाँ पर और इससे मैंने बोल दिया रूट यह कह रहा है अल्यडी एकसिस्ट है तो एक काम करते हैं हम जल्दी से इस फोल्डर को दुबारा से क्रेट कर लेते हैं और दुबारा क्रेट कर लेते हैं इंडिया पर्फेक्ट राइ इसको में गिट एड उसके बाद हमें को इसको एड़ नहीं पॉरिचन और पहले यह मिस्टिक किया ऐसे जरीखा था यूसर नहीं कर दिया जाता है जो मैं आगे बाद पर हुआ है अभी गिट सर्वर पर जो अथेंडिकेशन बन रहा है कि रूट से बन रहा है बड़ कंपनी में रूट से नहीं होता है बाद ध्यान रहे हैं यह चीज हम आगे करेंगे नॉर्मल उसे कैसे करते हैं उसके बाद मैंने 192.168.17 27.128 और देदिया पाथ परफेक्ट अब मैं अगर यहां पर गिट पुस ओरीजन मास्टर करूं तो देखें पुस हो गया परफेक्ट चलिए अब डेपलोपर वन आया जैसे सेनरियो में आजिये आजिये डेपलोपर वन आया तीन दिन के बाद अब डेपलोपर वन अपने इसने एक फोल्डर बनाया कोड नाम का और यह भी अपने कोड आम के फोल्डर पे गया और इसने क्या किया इसने लेकिन यह भी उसी प्रोजेक्ट में काम करना चाहता है तो वाली फाइल बोले तो कौन सी फाइल डेप प्रोजेक्ट यह सरवर पर रख्य हुए है तो यह गिट डेपलोपर वन क्या करेगा क्लोन कर लेगा उस एमोट रपोजेट्री को तो कैसे क्लोन करेगा गिट हो अब क्लोन और एड्रेसं दिया जाएगा ऊसे पर HU लोगर टोन करेगा तो देखिए ओ रेपोजेट्री यह UK यह डेख सकते यह देखिए अब यप्टी पर वन भी इसके काम करेंगा इस पर अन्होंने कुछ चेंजेस कर लिया लो welcome to AWS उसने भी कुछ coding कर ली किया ऐसे यहाँ पर welcome to azure cloud perfect अब developer one क्या करेगा इसको भी commit करेगा और commit high बनाया उसने message दे दिया जैसे second perfect और yellow अब इसे क्या करेगा git push origin master push हो गया इसे link करने अपने server को link करने की ज़रूपी पड़ी डारेक्ट यह push कर रहा है क्योंकि clone बनाया तो link हो गया अब developer 2 आया developer 2 बोलता है यार मेरे पास तो अभी जो मैंने किया था वही है इस file पर developer 1 ने कुछ चेंज करके server पर रख दिया है तो अब developer 2 काम करने से पहले क्या करेगा है यहां पर गिट पुल कर लेगा यह लो तो देखिए कह रहा है चेंजस था और अब देखिए इसको अप्टुडेट वाला इसे यहां पर मिल गया देख सकते हैं इसी तरीकी से अगर यह दुबारा पुल करता है तो क्या बोलेगा everything is updated मत्तब तुम्हारे पास जो है वही master पर है ठीक है तो उमीद है दोस्तो यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा यह सारी command है git 8 command हमने cover कर ली तो इसी तरीके से दोस्तो इस वीडियो को करते हैं इस पर समाप्त और अगले वीडियो में हम git की अगली command के बारे में बात करेंगे तो मुझे उमीद है कि आप लोगों को यह समझ में आया होगा और दोस्तो यह वीडियो अगर आपको understand हो रहा है तो cloud knowledge channel को subscribe करिए और अपने दोस्तों को share करिए और वीडियो को like करिए इसी के साथ दोस्तो next video मिलते हैं next topic के साथ टब तक के लिए बाबाए